पटवारी से लेकर RAS तक की तैयारी करने वाले जितने भी विद्यार्थी हैं, उन सभी विद्यार्थियों को एक किताब निश्चित रूप से अवश्य ही पढ़नी चाहिए, और वो किताब है आर्थिक समीक्षा, इकोनॉमिक सर्वे, जो कि राजस्थान आर्थिक एवं सांख्यिकी विभाग के द्वारा प्रकाशित होती है, जिसमें राजस्थान के एक वित्तीय वर्ष के महत्वपूर्ण डाटा होते हैं। इसके अलावा राजस्थान की उस वित्तीय वर्ष की महत्वपूर्ण योजनाएं, भविष्य में चलाए जाने वाली महत्वपूर्ण योजनाएं और पहले से चली आ रही महत्वपूर्ण योजनाओं के महत्वपूर्ण डाटा और उनके संबंध में बहुत ही अति महत्वपूर्ण जानकारी दी गई होती है। अब यह आर्थिक समीक्षा आपको किस प्रकार से पढ़नी चाहिए, मैं इसी संबंध में बात करूंगा, इसके कुछ डाटाज भी बताऊंगा। ये जो विषय है, ये जो किताब है, ये इतनी महत्वपूर्ण है कि यदि आप RAS प्रीलिम्स पास करने के लिए केवल एक यही किताब पढ़ जाते हैं तो हम सफिशिएंट मान सकते हैं। यानी कि RAS प्रीलिम्स के लिए, RAS का जो प्री एग्जाम्स है, पहले की बात कर रहा हूं, अब भविष्य में तो प्रतियोगी परीक्षाएं बहुत कठिन होती जा रही हैं, लेकिन फिर भी ये एक किताब ऐसी है जिसमें से ज्यादातर सवाल कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आते हैं, क्योंकि सरकारी डाटाज होते हैं, इनको ज्यादा चैलेंज किया नहीं जा सकता, सरकार के द्वारा प्रकाशित होते हैं। तो ये किताब आपको पढ़नी चाहिए, भले ही राजस्थान की विधानसभा की वेबसाइट से डाउनलोड कर लो, या आर्थिक एवं सांख्यिकी विभाग की वेबसाइट से डाउनलोड कर लो, या किसी बुक डिपो से जाकर इसको परचेज कर लो। अब इस किताब के कुछ डाटाज, बहुत महत्वपूर्ण डाटाज जो मैं आपके साथ चर्चा करने वाला हूं, उसमें क्या रहेंगे। एक तो राजस्थान की जीडीपी से संबंधित कि राजस्थान की जीडीपी कितनी है, जीडीपी ग्रोथ कितनी है, स्थिर कीमतों पर कितनी है, प्रचलित कीमतों पर कितनी है, स्थिर कीमतों के लिए आधार वर्ष कितना है, राजस्थान में प्रति व्यक्ति आय कितनी है स्थिर कीमतों पर, प्रचलित कीमतों पर, राजस्थान की जीडीपी में किस क्षेत्र का कितना कितना योगदान है, कृषि का कितना है, उद्योग, उद्योग क्षेत्र का कितना है, सेवा सर्विस सेक्टर का कितना है, राजस्थान की कृषि और सिंचाई से संबंधित महत्वपूर्ण डाटा आपके साथ में चर्चा करूंगा। जो कुछ राजस्थान में जल संरक्षण के लिए सरकार के द्वारा एक नवीन योजना शुरू की गई है, उस पर भी मैं आपके साथ में बात करूंगा। तो ये वीडियो हो सकता है इतने सारे डाटाज को देखने के बाद आपको थोड़ा बोरिंग लगे, लेकिन यकीन मानना दवा जितनी कड़वी होती है उतनी ही ज्यादा फायदेमंद होती है, उतनी ही ज्यादा प्रभावी होती है। तो इन सारे डाटाज को आपको मेमोराइज करना ही करना है। और आपको प्रेरणा देने के लिए मैंने भी ये इतने सारे डाटाज मेमोराइज किए हैं, याद किए हैं, हालांकि मेरी हैबिट में है। मैं अगर चाहता तो इन सारे डाटाज को अपने सिस्टम में सेव कर लेता और एक एक इमेज लेता चलता और उसको गोला करता हुआ चलता और आपको बता देता, उससे मेरा काम सरल हो जाता। लेकिन आपको प्रेरित करने के लिए मैंने एक भी डाटा यहां पर नहीं लिखा है, कुछ इमेज ली है, लेकिन पहले आपको बताऊंगा, उसके बाद उस इमेजेस के माध्यम से आपको समझाऊंगा। तो जैसे मैंने सारे डाटा मेमोराइज किए हैं, उसी प्रकार से आपको भी मेमोराइज करने हैं और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ये डाटा सीधे सीधे हमसे पूछ लिए जाते हैं, ठीक है ना।
तो शुरू करते हैं हम। देखिए, आर्थिक समीक्षा का जो पहला पेज है, पहले पेज पर दी गई सारणी, दी गई टेबल ही इतनी इंपॉर्टेंट है कि उस पहले पेज से ही एक या दो सवाल आ जाते हैं। अब पहले पेज पर हमको क्या दिया हुआ है, राजस्थान की जीडीपी से रिलेटेड कुछ डाटा हुए हैं, दिए हुए हैं, तो मैं उनकी एक बार बात करता हूं। देखो, राजस्थान की जो जीडीपी है वो दो अलग अलग कीमतों पर हमको देखने को मिलती है। एक तो स्थिर कीमतें और एक प्रचलित कीमतें। अभी मैं समझाऊंगा, थोड़ा पेशेंस के साथ बैठना। स्थिर कीमत और प्रचलित कीमत, किसकी बात कर रहा हूं मैं? जीडीपी की। जीडीपी क्या होता है? ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी सकल घरेलू उत्पाद। मतलब क्या है, जैसे राजस्थान के संदर्भ में हम बात कर रहे हैं तो ये राजस्थान के मैप से समझ लो, ये राजस्थान का मैप है और राजस्थान के मैप में यानी राजस्थान में एक वित्तीय वर्ष में, एक वित्तीय वर्ष का मतलब 1 अप्रैल से और अगले साल के 31 मार्च तक, 1 अप्रैल जैसे मान लो 1 अप्रैल 2018 से और एक इकतीस मार्च 2019 तक, इस एक वित्तीय वर्ष में राजस्थान की सीमा के अंदर जितने भी प्रोडक्ट बनाए गए हैं, यानी जैसे चप्पल हो गए, मोबाइल हो गए, या रुई हो गई, धागा हो गया, जो भी प्रोडक्ट बनाए गए हैं या जो भी सेवाएं हैं, सर्विसेज हैं, यानी जैसे कोई टीचर है पढ़ा रहा है तो वो सर्विस दे रहा है, अपनी सेवा दे रहा है, कोई रेस्टोरेंट में काम कर रहा है तो अपनी सर्विस दे रहा है। तो इसी प्रकार एक राज्य में या एक देश की सीमाओं के भीतर एक वित्तीय वर्ष में जितने भी उत्पाद होते हैं, भले ही वो सेवाएं हों या कोई प्रोडक्ट हो, उनका टोटल जो मौद्रिक मूल्य होता है, यानी उनकी टोटल जो वैल्यू होती है, वो कहलाती है जीडीपी, यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। क्लियर है? ठीक है। तो यहां पर राजस्थान की जो जीडीपी है और भारत की भी जीडीपी, ये दो अलग-अलग कीमतों पर जारी होती है, तय होती है। एक तो होती है स्थिर कीमतें और एक होती है प्रचलित कीमतें। राजस्थान में जो स्थिर कीमतें हैं वो 2011-12 पर कैलकुलेट की जाती हैं, वर्ष 2011-12। और प्रचलित कीमत यानी वर्तमान में जो कीमत चल रही है उस पर जो कैलकुलेशन की जाती है वो प्रचलित कीमतों पर की हुई कैलकुलेशन कहलाती है। जैसे मैं समझाता हूं थोड़ा सा और, कि मान लीजिए 2011-12 वित्तीय वर्ष 2011-12 में 100 लाख लीटर दूध का उत्पादन हुआ। फिर 2012-13 में मान लो 110 लाख लीटर दूध का उत्पादन हुआ। फिर 2013-14 में 120 लाख लीटर दूध का उत्पादन हुआ। अब चल रहा है 2019 और 20, अब यहां पर जो जीडीपी कैलकुलेट की जाएगी स्थिर कीमतों पर, तो इस स्थिर कीमतों में ग्रोथ रेट फाइंड आउट करने के लिए, वृद्धि दर ज्ञात करने के लिए जो आधार वर्ष की जो मूल्य थे या जो डाटा थे यानी 2011-12, उनको हम लेंगे। तो वर्तमान में जो आधार वर्ष है स्थिर कीमतों के लिए वो 2011-12 पर है। तो मैं आपको दो अलग-अलग डाटा बताऊंगा, जीडीपी, जीडीपी ग्रोथ, अलग-अलग सेक्टर का जीडीपी में कितने कितने प्रतिशत योगदान है, हमारी वार्षिक आय कितनी है, ये सभी मैं आपको दोनों कीमतों पर बताऊंगा, एक स्थिर कीमत और एक प्रचलित कीमत। और यहीं से एक या आधा सवाल निश्चित रूप से आ ही जाता है, इसकी प्रबल संभावना होती है। ठीक है, तो राजस्थान की वर्तमान में जो जीडीपी है ये नीचे लिख लेते हैं, स्थिर कीमतों पर जो है वो है सात लाख ग्यारह हजार करोड़, इसको मैं ऐसे लिख देता हूं लाख करोड़ स्थिर कीमत और प्रचलित स्थिर कीमत जो आधार वर्ष 2011-12, ये सीधा सीधा ये भी पूछ लिया जाता है कि आधार वर्ष कौन सा है स्थिर कीमतों के लिए। तो ये राजस्थान की जीडीपी स्थिर कीमतों पर इतनी, प्रचलित कीमतों पर है दस लाख बीस हजार करोड़, इसको मैं लिख देता हूं दस पॉइंट दो जीरो लाख करोड़। मतलब यह है इसका कि राजस्थान की सीमा के भीतर एक वित्तीय वर्ष में जितने भी प्रोडक्ट बने, जितनी भी सर्विस हैं, उनका टोटल जो मौद्रिक जो मूल्य है वो स्थिर कीमतों पर तो सात लाख ग्यारह हजार करोड़ है, जबकि प्रचलित कीमतों पर दस लाख बीस हजार करोड़ है। ये जीडीपी हो गई। अब राजस्थान की जीडीपी में ग्रोथ कितनी हुई, तो ग्रोथ जो है वो परसेंटेज में नापी जाती है। स्थिर कीमतों पर है पांच पॉइंट जीरो पांच परसेंट और प्रचलित कीमतों पर है आठ पॉइंट तीन दो परसेंट। ग्रोथ रेट यानी जी आर ये परसेंटेज में होती है, स्थिर पर पांच पॉइंट जीरो पांच परसेंट और यहां आठ पॉइंट तीन दो परसेंट। ये तो याद रखना आसान है, आठ का पाड़ा बोल लो, आठ चौक बत्तीस। ग्रोथ रेट का मतलब क्या है, जैसे मानना कि राजस्थान की जीडीपी पहले थी सौ लाख करोड़ की और अभी हो गई एक सौ पांच पॉइंट पांच लाख करोड़ की। अब जब आप ग्रोथ रेट निकालोगे तो देखो बढ़ी कितनी, पांच पॉइंट पांच। ये परसेंटेज किसके सापेक्ष निकालेंगे, जो पहले जितनी जीडीपी थी उसके सापेक्ष, तो उसको हमने नीचे रखा और इंटू किससे कर देते हैं परसेंटेज के लिए, सौ से। तो जब कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारी जीडीपी ग्रोथ आई पांच पॉइंट जीरो पांच परसेंट, पांच पॉइंट पांच परसेंट नहीं है, सॉरी जीरो पांच परसेंट, ये समझाने के लिए था, क्लियर है। अब राजस्थान की जीडीपी में अलग अलग सेक्टर का, अलग अलग क्षेत्र का अलग अलग योगदान है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। राजस्थान की जीडीपी में सबसे ज्यादा जो योगदान है वो है सर्विसेज का, यानी सेवाओं का, कि कोई स्कूल में पढ़ा रहा है अपनी सेवा दे रहा है, कोई रेस्टोरेंट में काम कर रहा है अपनी सेवा दे रहा है, कोई स्विगी या जोमेटो वाला मान लीजिए आपको डिलीवरी कर रहा है, खाना घर पे देके जा रहा है, तो वो सेवा दे रहा है। तो सबसे ज्यादा जो योगदान है वो सेवा यानी सर्विस सेक्टर का है। दूसरे नंबर पर राजस्थान की जीडीपी में सबसे ज्यादा जो योगदान है वो उद्योग का है, और तीसरे नंबर पर सबसे कम कृषि क्षेत्र का राजस्थान की जीडीपी में योगदान है। यह ध्यान रखना, योगदान, योगदान पहले नंबर पर किसका? सेवा का। दूसरे नंबर पर किसका? उद्योग का, और तीसरे नंबर पर कृषि का, कृषि। ठीक है। अब वही स्थिर कीमतें और प्रचलित कीमतें, तो स्थिर कीमतों पर जो सर्विसेज का यानी सेवा क्षेत्र का योगदान है वो है चौवालीस पॉइंट एक चार परसेंट। यहां लिख देता हूं चौवालीस पॉइंट एक चार परसेंट, लेकिन प्रचलित कीमतों पर छियालीस पॉइंट छह परसेंट है, कोमा छियालीस पॉइंट छह परसेंट, छियालीस पॉइंट छह तीन परसेंट के लगभग है, जिसको मैंने इतना लिख दिया। ठीक है। दूसरा उद्योग की बात करें तो स्थिर कीमतों पर उद्योगों का जो योगदान है वो है तीस पॉइंट छह सात परसेंट, लेकिन प्रचलित कीमतों पर उद्योगों का जो योगदान है वो है सत्ताईस पॉइंट आठ एक परसेंट, तीस पॉइंट छह सात परसेंट और सत्ताईस पॉइंट आठ एक परसेंट। ठीक है साहब। कृषि का राजस्थान की जीडीपी में सबसे कम तीसरे नंबर का योगदान है इन दोनों की अपेक्षा, और स्थिर कीमतों पर आता है पच्चीस पॉइंट एक नौ परसेंट और प्रचलित कीमतों पर आता है पच्चीस पॉइंट पांच छह परसेंट, पच्चीस पॉइंट एक नौ परसेंट कॉमा पच्चीस पॉइंट पांच छह परसेंट। ठीक है साहब। अब बात कर लेते हैं राजस्थान वासियों की आय की। तो देखो, राजस्थान वासियों की जो वार्षिक औसत आय है स्थिर कीमतों पर वो तो है इक्यासी हजार तीन सौ पचपन रुपए। यानी आप ये मान सकते हो कि हर राजस्थान वासी एक साल में इक्यासी हजार तीन सौ पचपन रुपए कमाता ही कमाता है। कुछ कम भी कमाते हैं, कुछ बहुत ज्यादा भी कमाते हैं, लेकिन अगर उसका एवरेज निकालें तो एवरेज इक्यासी हजार तीन सौ पचपन रुपए आता है स्थिर कीमतों पर। प्रचलित कीमतों पर जो औसत आय आती है वो आती है आपकी एक लाख अठारह हजार एक सौ उनसठ रुपए। मोटा मोटा ध्यान रख लेना, एक इक्यासी हजार हो गया और एक एक लाख अठारह हजार रुपए हो गया। यह लिख देता हूं मैं आय।
आय स्थिर कीमतों पर इक्यासी हजार तीन सौ पचपन रुपए, इक्यासी हजार ध्यान रख लेना, इतना याद नहीं रहे तो, और प्रचलित पर एक लाख अठारह हजार एक सौ उनसठ रुपए। ए, एक मिनट, इसको सही लिखूं मैं, एक सौ उनसठ रुपए। ये बहुत इंपॉर्टेंट डाटाज हैं, हो सकता है किसी एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में यहीं से आपको एक या दो सवाल बड़े आसानी से मिल जाएं। इसका स्क्रीनशॉट अगर लेना चाहो तो ले लो। अब मैं इसके बात करता हूं राजस्थान के कुछ कृषि से संबंधित महत्वपूर्ण डाटा की। देखिए, कृषि की अगर हम बात करें तो ध्यान देना एक बार, राजस्थान में कृषि योग्य जो क्षेत्रफल है वो भारत के कुल कृषि योग्य क्षेत्रफल का चौदह प्रतिशत है। हालांकि राजस्थान में भूमि की कोई कमी नहीं है, क्योंकि राजस्थान क्षेत्रफल के आधार पर भारत का सबसे बड़ा राज्य है। भारत के कुल क्षेत्रफल का दस पॉइंट चार एक प्रतिशत क्षेत्रफल राजस्थान में है। मैं थोड़ा लिखता हूं कि राजस्थान का जो एरिया है, एक मिनट, राजस्थान का जो एरिया है वो कितना है? तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस किलोमीटर स्क्वायर। भारत का एरिया कितना है इंडिया का टोटल? बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर स्क्वायर। परसेंटेज अगर हम निकालें तो राजस्थान का जो एरिया निकल कर आता है वो दस पॉइंट चार एक परसेंट आता है। राजस्थान दस पॉइंट चार एक परसेंट आता है। तो एरिया में यानी जमीन की तो कोई कमी नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि सिंचाई के जो स्रोत हैं वो मुख्य रूप से राजस्थान में इंद्र देवता ही है, यानी ज्यादातर बारिश पर ही हमारी खेती निर्भर होती है। हालांकि राजस्थान की जो सत्तर प्रतिशत आबादी है वो कृषि कार्यों पर प्रत्यक्षतः या अप्रत्यक्ष रूप से निर्भर करती है, लेकिन सिंचाई के स्रोत ज्यादा बड़ी मात्रा में उपलब्ध नहीं है, उसके कारण ज्यादातर भूमि जो है वो उसका उपयोग ही नहीं हो पाता। लंबे समय तक पड़ी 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 वो बंजर भी हो जाती है। अब आप इसी डाटा से अनु-, अनुमान लगा सकते हैं कि भारत में टोटल जितना सतही जल है उसका मात्र एक पॉइंट एक चार परसेंट ही राजस्थान में उपलब्ध है। कितना जल? एक पॉइंट एक चार परसेंट। यानी कि आप ये आइडिया लगा सकते हैं कि भारत में मोटा मोटा मान लो कि अगर सौ लीटर पानी है भारत में, अगर टोटल एक एक लीटर की सौ बोतल्स हैं, तो राजस्थान सबसे बड़ा एरिया होने के बावजूद मात्र लगभग एक बोतल ही राजस्थान के पास में है। ठीक है, अब राजस्थान जब स्वतंत्र नहीं हुआ था, यानी जब भारत स्वतंत्र नहीं हुआ था, तो उस समय राजस्थान में टोटल 4 लाख हेक्टेयर भूमि पर ही सिंचाई सुविधा उपलब्ध थी। यह aarthik samiksha 2019-20 के ही आंकड़े हैं कि जब भारत स्वतंत्र नहीं हुआ था उस समय राजस्थान में 4 लाख हेक्टेयर तक ही सिंचाई सुविधा उपलब्ध थी। लेकिन सरकार के द्वारा और कार्य किए गए, ट्यूबवेल खुदाए गए, नहरें बनाई गई और सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराई गई। तो वर्ष 2018-19 तक आते आते राजस्थान में कुल 38.6 लाख हेक्टेयर तक सिंचाई सुविधा उपलब्ध करा दी गई है। राजस्थान सरकार के डाटा है। तो स्वतंत्रता से पहले कितने भाग पर थी? 4 लाख हेक्टेयर पे ही सिंचाई सुविधा उपलब्ध थी। वर्तमान में बात करें तो 38.6 लाख हेक्टेयर पर सिंचाई सुविधा उपलब्ध है। अब हेक्टेयर से थोड़ा समझना एक बार, ये तो वो हिस्सा है जहां पर सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है, लेकिन राजस्थान में सिंचाई के योग्य तो बहुत सारा क्षेत्रफल है। राजस्थान में 168 लाख हेक्टेयर भूमि ऐसी है जहां सिंचाई योग्य है, सॉरी जहां कृषि योग्य है, जहां पर आप खेती कर सकते हो, लेकिन उसमें से मात्र 38.6 लाख हेक्टेयर में ही सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है। तो बाकी की जो बची हुई भूमि है वहां पर अगर इंद्र देवता की कृपा हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं होगी तो वो भूमि ऐसे ही पड़ी रहेगी। थोड़ा सा इस डाटा पर भी मैं आपका ध्यान आकर्षित करता हूं। टोटल हेक्टेयर में अगर राजस्थान का एरिया देखें तो 343 लाख हेक्टेयर, ये राजस्थान का एरिया, ठीक है। कृषि योग्य क्षेत्रफल कितना है? सिंचाई नहीं बोल रहा हूं मैं, सिंचाई का मतलब अलग, जहां पर सिंचाई सुविधा उपलब्ध है। मैं क्या बोल रहा हूं, जहां कृषि की जा सकती है, ऐसा क्षेत्रफल है 168 लाख हेक्टेयर, 168 लाख हेक्टेयर। इसके अलावा 101 लाख हेक्टेयर राजस्थान में ऐसा है जो बंजर है। 101 लाख हेक्टेयर बंजर, और ये कितना हो गया? कृषि योग्य, यानी यहां कृषि की जा सकती है। तो टोटल कृषि योग्य और बंजर को अगर हम जोड़ें तो ये 9, ये 6 और ये, ठीक है। इसके अलावा बाकी जो रहता है वो आपके अलग-अलग उपयोग के लिए होता है, ठीक है साहब। अब यहां पर ये सिंचाई की सुविधा और उपलब्ध हो जमीन के नीचे जो पानी है, भूजल, वो किस प्रकार से बढ़ाया जाए, किस प्रकार से उसको संरक्षण दिया जाए, किस प्रकार से उसके उपयोग को एक ठीक प्रकार से मैनेज किया जाए। तो इन सब के लिए सरकार के द्वारा अलग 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 समय पर योजनाएं चलाई जाती हैं। वर्तमान में भी सरकार के द्वारा एक योजना शुरू की गई है वर्ष 2019 में, 20 अगस्त 2019 को, वो है राजीव गांधी जल संचय योजना। थोड़ी सी इसकी जानकारी एक बार ले लेना। कौन सी योजना? राजीव गांधी जल संचय योजना। इससे पहले अगर ये पिछला स्क्रीनशॉट नहीं लिया हो तो ये स्क्रीनशॉट आप ले लेना। तो ये आ जाओ राजीव गांधी जल संचय योजना। देखो ये जो योजना है राजस्थान सरकार के द्वारा, अभी कांग्रेस की गवर्नमेंट है तो कांग्रेस सरकार आती है तो ज्यादातर गांधी जी के नाम से योजनाएं चलती हैं, बीजेपी आती है तो ज्यादातर अटल बिहारी वाजपेयी या अलग अलग दीनदयाल उपाध्याय के नाम से योजनाएं चलती हैं। खैर राजनीति की बात हम नहीं करेंगे। ये जो राजीव गांधी योजना है इसको 20 अगस्त 2019 को शुरू किया गया। कब? 20 अगस्त 2019 अभी शुरू किया, यानी कुछ ही समय पहले, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसका क्या उद्देश्य है? उद्देश्य यह है कि लोगों को जल संरक्षण के लिए जागरूक करो। किस प्रकार से भूजल को, यानी जमीन के नीचे जो जल है, किस प्रकार से उसको संरक्षित किया जा सकता है, उसके उपयोग का, उसका जो मैनेजमेंट है वो ठीक प्रकार से किया जा सकता है। भूजल में किस प्रकार से वृद्धि की जा सकती है, जैसे कुओं की, बावड़ियों की सफाई करके। जैसे आपको ध्यान आ रहा होगा कि कुछ समय पहले बीजेपी गवर्नमेंट के समय भी, भी एक इसी प्रकार की एक योजना चलाई गई थी, मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना। तो कुछ कुछ आप इस योजना की तुलना इसी से ही कर सकते हो कि जगह जगह कुओं की, बावड़ियों की, हिस्सों की सफाई करना, ताकि बारिश का जो पानी है वो जमीन के नीचे जाए, भूजल बढ़े, और इसके अलावा जो भूजल दोहन हो रहा है उसको भी उसका सही उपयोग हो। तो ये कुल मिलाकर इस योजना के मोटे मोटे उद्देश्य है। तो मेरे हिसाब से हमको इन दोनों योजनाओं को एक साथ चर्चा करनी चाहिए। कौन सी? राजीव गांधी जल संचय योजना और मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना, जो बीजेपी गवर्नमेंट के समय में मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के द्वारा शुरू की गई थी। तो ये पहले एक बार मैं इसकी बात बताता हूं। 20 अगस्त 2019 से ये शुरू की गई थी। 2000 करोड़ जो है इसके लिए निर्धारित किए गए, ठीक है साहब। और ये योजना एक साथ राजस्थान के पूरे 33 जिलों में चलाई गई। 33 जिलों के टोटल जो ब्लॉक्स हैं दो सौ पचानवे ब्लॉक, इन दो सौ पचानवे ब्लॉक के 4000 गांव, कितने? 4000 गांवों में एक साथ ये चलाई गई योजना। इसके लिए टोटल एक लाख अस्सी हजार काम निर्धारित किए गए, यानी अलग अलग कार्य कि आपको ये इनकी सफाई करनी है, कुओं की, तालाबों की, बावड़ियों की, ये ऐसा ऐसा, तो टोटल एक लाख अस्सी हजार, वन पॉइंट एट लाख कार्य इसके लिए निर्धारित किए गए, एक पॉइंट आठ लाख। ये इस योजना की मोटी मोटी बात हो गई। अब पिछली जो योजना थी मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन योजना, वो भी ऐसी थी, उसकी भी थोड़ी सी बात कर लेते हैं। मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन, ये भैया थोड़ा एडजस्ट कर लेना क्योंकि ये पेन जो है स्क्रीन पर थोड़ा स्लिप होता है, उसके कारण लिखने में लिखावट ऐसी आती है। इस योजना को बीजेपी की गवर्नमेंट के समय में 27 जनवरी 2016 को शुरू किया गया था। तीन चरणों में शुरू किया था। पहला चरण 27 जनवरी 2016, दूसरा था 9 दिसंबर 2016, तीसरा चरण था 9 दिसंबर 2017। तो तीन चरणों में शुरू की गई थी, ये ध्यान रख लेना। 27 जनवरी पहला चला था, 27 जनवरी से 30 जून तक, है ना, 27 जनवरी 2016 से 30 जून। दूसरा जो था आपका, ये ऊपर लिख दूं मैं, ये पहला यहां लिख देता हूं, ये दूसरा 9 दिसंबर 2016 और तीसरा जो चरण स्टार्ट किया था वो 9 दिसंबर 2017। तो इसमें भी वही किया जाता था, कुओं बावड़ियों की सफाई की जाती थी, गांव में जा जाके गड्ढे खोदे जाते थे। हमने भी काम किया था, वहां पर गड्ढे खोदते थे ताकि जब बारिश हो तो बारिश के माध्यम से जो जो सफाई की है बावड़ियों की या जो गड्ढे खोदे हैं तो वो ज्यादातर वो पानी जमीन सोख ले और इसके कारण भूजल स्तर जो है वो बढ़े। खैर, इसके बाद हम बात करते हैं सिंचित क्षेत्रफल की, यानी कि राजस्थान में सिंचाई के जो अलग-अलग स्रोत हैं, कुओं से या नलकूपों से, तालाबों से, नहरों से, और जो अलग-अलग स्रोत हैं जैसे बावड़ी वगैरह से भी जो सिंचाई होती है या खड़ीन से जो सिंचाई होती है, तो जो अलग-अलग क्षेत्रफल है इसमें कुओं की, नहरों की, तालाबों की कितने कितने प्रतिशत भागीदारी है, <clears throat> शुद्ध सिंचित क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत भागीदारी है और सकल सिंचित क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत भागीदारी है, इसके संबंध में मैं आपको बिल्कुल नवीनतम आंकड़े उपलब्ध कराऊंगा, बिल्कुल लेटेस्ट डाटा बताऊंगा जो राजस्थान आर्थिक समीक्षा वर्ष 2019-20 में वित्तीय वर्ष 2017-18 के दिए गए हैं। यानी अभी तक जो नवीनतम डाटा है वो वर्ष 17-18 के हैं जो कि आर्थिक समीक्षा 2019-20 में दिए गए हैं। आप भी चाहें तो उसको देख सकते हैं, page number S twenty five A और twenty five, twenty six A पर हैं, जो आर्थिक समीक्षा में पीछे के पेज पर जो सारणी बनी हुई होती है उनमें वो दिए गए हैं। तो देखिए, इन जो डाटाज को हैं हम दो क्षेत्रफल के आधार पर देखते हैं। एक तो होता है हमारा सकल सिंचित क्षेत्रफल, एक तो होता है सकल सिंचित क्षेत्रफल, एक होता है शुद्ध सिंचित क्षेत्रफल, शुद्ध सिंचित क्षेत्रफल। देखिए सकल सिंचित क्षेत्रफल का मतलब ये हो गया, मान लीजिए कि कोई भी एक क्षेत्र है, टाइम पीरियड आपने लिया 1 जुलाई से और 30 जून यानी अगले वर्ष का 30 जून तक, ये एक क्षेत्र है यानी एक हिस्सा है। इसमें आपने किसी भी फसल के लिए जितने अलग-अलग स्रोतों से सिंचाई की, जितनी बार आप सिंचाई करोगे उतनी बार ही आप इसको काउंट करोगे। तो एक ही क्षेत्र में अलग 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 सोर्सेज से हमने सिंचाई की तो इसी को हम 2 या 3 बार काउंट कर लेते हैं। तो स्वाभाविक सी बात है कि सकल सिंचित क्षेत्रफल ज्यादा होगा क्योंकि इसकी कैलकुलेशन ज्यादा होती है। जबकि शुद्ध सिंचित क्षेत्रफल जो होता है इसमें जो एक क्षेत्र विशेष है उसमें एक विशेष फसल के लिए आप जितनी बार भी अलग-अलग स्रोतों से सिंचाई करोगे एक बार ही काउंट करोगे, उसको कहा जाता है शुद्ध सिंचित क्षेत्रफल। तो शुद्ध वाला जो है वो कम होता है और सकल वाला जो है वो ज्यादा होता है। क्लियर? ठीक है। टोटल जो सकल सिंचित क्षेत्रफल है वो 1 करोड़ हेक्टेयर के आसपास में है और शुद्ध सिंचित क्षेत्रफल जो है ये उनासी लाख चौरासी हजार हेक्टेयर के आसपास में है। ये तो हो गया आपका एक करोड़, एक करोड़ से ज्यादा है कुछ हेक्टेयर, और ये हो गया आपका उनासी लाख चौरासी हजार। ठीक है साहब। अब इस सकल सिंचित क्षेत्रफल में कुओं की और नलकूपों की, नहरों की, तालाबों की और अन्य स्रोतों की कितने कितने प्रतिशत हिस्सेदारी है, और शुद्ध सिंचित क्षेत्र में भी इन क्षेत्रों की यानी इन स्रोतों की कितने कितने प्रतिशत हिस्सेदारी है, तो ध्यान रखना। पहले बात करते हैं कुएँ व नलकूप, एक साथ ही लिख दूँगा इनको, है ना, दोनों में लिख दूँगा एक साथ, कुएँ व नलकूप। तो देखिए इधर तो मैं लिख रहा हूँ सकल सिंचित क्षेत्र में इनकी जो हिस्सेदारी है वो है अड़सठ पॉइंट दो percent, sixty eight point two zero percent है, टू परसेंट लिख रहा हूँ। और यहाँ इनकी जो हिस्सेदारी है वो है पिचहत्तर पॉइंट पांच एक परसेंट। ये आप ए, इनको अपडेट कर लेना क्योंकि कुछ वीडियोस अगर आप यूट्यूब पे देखोगे तो उनमें पुराने डाटाज आपको दिए हुए मिलेंगे। राजस्थान में सबसे ज्यादा कुएँ और नलकूपों से जो सिंचाई होती है वो जयपुर में होती है, जयपुर के क्षेत्र में, भरतपुर में भी काफी होती है।
और राजस्थान की जो बेल्ट है, जैसे ये वाली दक्षिण वाली जो बेल्ट है ना, ये वाली आपकी, ये डूंगरपुर, बांसवाड़ा, उदयपुर, चित्तौड़, भीलवाड़ा, इस बेल्ट में बहुत कम होती है कुएं और नलकूपों से, क्योंकि यहां पर जो चट्टाने हैं जमीन के नीचे वो शैल फैले हुए हैं, चट्टाने फैली हुई हैं, तो यहां पर ज्यादा सक्सेस नहीं है कुएं और नलकूप। सबसे ज्यादा जो सक्सेस है वो आपके इस जयपुर के क्षेत्र में है यहां पर। ठीक है साहब। दूसरा अगर हम आए, सबसे ज्यादा दूसरे नंबर पर जो सिंचाई होती है, सिंचाई का जो स्रोत है वो है नहरें। नहर, नहरों की सकल सिंचित क्षेत्र में जो हिस्सेदारी है वो 29.99% है, जिसको लगभग 30% आप ध्यान कर सकते हो। मैं एग्जैक्ट लिख देता हूं 29.99%। और शुद्ध सिंचित क्षेत्र में इनकी हिस्सेदारी है 24.12%, एक दो परसेंट। याद रखना आसान है, बारह दूनी चौबीस और उनतीस पॉइंट नौ नौ यानी 30%। तीसरे नंबर पर आते हैं आपके अन्य स्रोत। अन्य यानी कोई भी आपकी खड़ीन हो गई, खड़ीन का मतलब जैसे जैसलमेर के जो पालीवाल ब्राह्मण थे, जैसलमेर के कुलधरा के, उन्होंने खड़ीन का आविष्कार किया था, शुरुआत की थी कि कोई ढलान वाली भूमि है उसमें एक दीवार बना दी, पाल जिसको हम बोलते हैं, उसके तीन तरफ दीवार बनाते थे जिससे बारिश का पानी जब वहां इकट्ठा होता था तो वो भूमि उसको सोख लेती थी और उसमें काफी समय तक नमी रहती थी, और उसी नमी का उपयोग करके फिर वो पालीवाल ब्राह्मण वहां पर खेती किया करते थे। वैसे कुलधरा क्यों उजड़ गया अचानक, उसके संबंध में मैं एक वीडियो बना चुका हूं और ऑथेंटिक सोर्सेज के आधार पर मैंने बनाया, अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लेना। तो अन्य स्रोतों की हम बात कर रहे थे। अन्य स्रोतों में जो आपके आते हैं वो ए आता है एक पॉइंट चार नौ परसेंट, जिसमें खड़ीन बावड़ी वगैरह जो भी हो गई, और यह आता है आपका एक पॉइंट एक पांच परसेंट। एक चीज ध्यान रखना, ये जो नहरें हैं ना, नहरें राजस्थान में सबसे ज्यादा नहरों से सिंचाई होती है गंगानगर में, दूसरे नंबर पर होती है हनुमानगढ़ में। हनुमानगढ़, गंगानगर में तो लगभग 99% नहरों से ही सिंचाई होती है। हनुमानगढ़ में 93% जो है वो नहरों से सिंचाई होती है। इसके अलावा बीकानेर में भी होती है नहरों से 60% के आसपास। मैं मैप से बता देता हूं आपको, ये आ जाओ यहां पर, ये आपका श्री गंगानगर, ये हनुमानगढ़। हनुमानगढ़ में 93% नहरों से होती है, यहां पर 99% होती है, यानी सबसे ज्यादा नहरों से सिंचाई होती है श्री गंगानगर में। बीकानेर में लगभग 60% होती है। इसके अलावा आप ये बूंदी हुआ, कोटा हुआ, यहां पर भी नहरों के द्वारा सिंचाई होती है। ये भी कुछ क्षेत्र हैं। तो ये हमने बात की कि अभी कुएं और नलकूपों से सबसे ज्यादा सिंचाई जयपुर के क्षेत्र में होती है। सकल सिंचित क्षेत्र में इनका योगदान 68.2% है और शुद्ध सिंचित क्षेत्र में इनका योगदान 75.51% है। फिर नहरों की बात की, नहरों के द्वारा सबसे ज्यादा सिंचाई श्री गंगानगर में होती है, दूसरे नंबर पर हनुमानगढ़ में होती है।
सकल सिंचित क्षेत्र में इनका जो योगदान है वो है आपका 29.99% और शुद्ध सिंचित क्षेत्र में इनका जो योगदान है वो है आपका 24.12%। फिर हमने अन्य स्रोतों की बात की, अन्य स्रोतों का जो योगदान है वो आपको एक तो बताया 1.49% और एक है 1.15%। इसके अलावा आप ध्यान रखना, राजस्थान में तालाबों के द्वारा भी सिंचाई होती है, तालाब, और तालाब के द्वारा सबसे ज्यादा सिंचाई होती है भीलवाड़ा में, ठीक है। ये जो स्रोत है ना तालाब, सकल सिंचित क्षेत्र में इसका योगदान है 0.65% और शुद्ध सिंचित क्षेत्र में इसका योगदान है 0.85%। इधर है 0.65% और इधर है 0.85%। ये 5 लिख देता हूं इसको, 8 5%। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डाटाज थे। अब मैं दिखाता हूं आपको किस तरीके के आर्थिक समीक्षा में ये टेबल्स आपको मिलेंगी, ये ध्यान देना। ये आर्थिक समीक्षा वर्ष 2019-20, ये वो टेबल है स्रोतवार सकल सिंचित क्षेत्रफल, यानी सकल वाला जो मैंने आपको बताया था। तो ये टोटल बताया था मैंने 1 करोड़ के आसपास में। ये वाला जो हिस्सा दिया हुआ ये अन्य स्रोत हैं, ये परसेंटेज में दिया हुआ नहीं है, मैंने परसेंटेज में निकाल के इनको लिखा था। ये वाला जो दिया हुआ ये कुएं और नलकूपों का है 68.20%। ये वाला जो दिया हुआ है ये आपका तालाबों का है 0.65% और ये वाला है नहरों का 29.99%। ये तो है सकल, टोटल, सकल यानी संपूर्ण, और ये था आपका शुद्ध, ये वाला। तो ये शुद्ध वाला जो था ये उनासी लाख चौरासी हजार। यहां पर 1.49% अन्य स्रोतों का योगदान, 73.51% ये आपका कुएं और नलकूपों का योगदान, 0.85% ये आपका तालाबों का योगदान, और 24.12% ये योगदान था आपका नहरों का योगदान। इसके अलावा देखो ये वाली वो सारणी जो सबसे पहले पेज पर आपको मिलेगी, यहां पर ये राजस्थान की मैंने आपको बताई है, मेमोराइज कर लेना। राजस्थान की टोटल जीडीपी कितनी है, 7,11,000 करोड़, यही बताया था आपको। फिर जीडीपी ग्रोथ ये पहले वाली है स्थिर कीमतों पर 5.05% और ये वाली है प्रचलित कीमतों पर 8.32%। फिर मैंने आपको बताया था अलग अलग क्षेत्रों का योगदान, ये 44.14% ये सर्विस सेक्टर का यानी सेवाओं का, ये किस पर है, स्थिर कीमतों पर 2011-12। और ये वाला भी योगदान है ये प्रचलित कीमतों पर, स्थिर कीमतों पर ये सर्विस का, ये उद्योगों का यानी इंडस्ट्री का 30.67% और ये आपको मैंने कृषि का योगदान बताया था जो तीसरे नंबर पर आता है, कितना, 25.19%। यहां पर ये प्रचलित कीमतों पर सर्विसेज का कितना था, 46.6% बताया था।
कृषि का बताया था मैंने आपको, सॉरी कृषि का ये 25.56 परसेंट और उद्योगों का बताया था 27.81 परसेंट। इसके अलावा मैंने आपको यह भी बताया था वार्षिक आय जो है राजस्थान वासियों की इक्यासी हजार तीन सौ पचपन रुपए, ये थी स्थिर कीमतों पर वर्ष 2011-12, ध्यान रखना वो स्थिर कीमतें 2011-12 है। और ये है प्रचलित कीमतें एक लाख अठारह हजार एक सौ उनसठ रुपए। तो ये जो किताब है ना आर्थिक समीक्षा, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, या आप नेट से डाउनलोड कर लेना या फिर मार्केट से परचेज कर लेना। अब तो मार्केट खुलने लग गए, लेकिन जब किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करो तो इस किताब के डाटाज आप जरूर देखना। इसमें जितने भी चैप्टर हैं तो हर चैप्टर का जो पहला दूसरा पेज है उसको तो पढ़ के ही जाना, क्योंकि एग्जामिनर क्या करता है, इस किताब को उठाता है और इसके जो मोटे-मोटे जो डाटाज होते हैं वो डाटा सीधे-सीधे पूछ लिए जाते हैं। जैसे कोई सा भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम ले लो, इंडस्ट्री इंस्पेक्टर ले लो, इंडस्ट्री एक्सटेंशन ऑफिसर ले लो, या आरएस प्रीलिम्स के ले लो, कोई सा भी एग्जाम उठा लो, इससे डाटा पूछे ही जाते हैं। Thank you, जय हिंद।